अच्छा ऐसी एक प्रेस व्यू करके ड्रॉप आई थी, उसको बहुत ज़ादा वाइरल हो गे थी सोशल मीडिया पर और इसी वज़ा से इस पर बयान लगाये गया, बिकॉज ये एक तरह से मिसलीडिंग होती जारी थी, प्रेस व्यू जो ड्रॉप है इसमें जो सॉल्ट है, that is diluted pylocarpin, pylocarpin जो हम दवाई है, इसको हम कई सालों से काला मोते हैं, ग्लुकोमा के हिलाज में यूज करते हैं, बट इस ड्रॉप का एक effect होता है, कि ये जब हम यूज करते हैं आँख में, तो हमारी आँख की जो पुतली है, जो प्यूपल है, उसको जो छोटा कर देती है तो ये ड्रॉप बनी थी, कि जब आपकी उमर 40-45 साल से उपर हो जाती है, तो हम सबकी आँखों में reading का number आता है, पढ़ने का number, तो जब आप इस ड्रॉप को डालते हो, तो ये ड्रॉप आपके pupil को, size को छोटा कर देती है, और आपके आँख की जो depth of field है, वो बढ़ जाती तो अगर किसी इनसान की आँख में 40-45 साल के बाद reading का number है, और वो ये drop डालेगा, तो कुछ हद तक वो number कम हो जाएगा, बट temporarily, जब तक वो drop का effect है, और कुछ हद तक वो reading का काम कर सकता है, अभी डाली drop और 2 गंटे तक ठीक है, उसके बाद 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 दवाई का असर खत temporary आपको relief दे दिया है, और वो relief भी 100% नहीं है, मालो 50 साल का बंदा reading का number है, अगर वो आँख में drop डालता है, तो ऐसा हो सकता है कि उसका एक number तक ठीक हो गया, तो जो चीज़ को यहाँ से पढ़नी पढ़ दिया है, वो थोड़ा सा पास से पढ़ पाएगा, लेकिन ये temporary effect है और ये भी 100% effect नहीं है, बट हो क्या रहा था कि जब ये दवाई यूट्यूब वगेरा, social media, instagram पे लोगों ने इसके बारे बात करना शुरू करा, तो लोगों को इस तरह का information गया है, इस तरह का idea लगा कि इस drop को डाल के चश्मे का number ठीक हो जाएगा, and usually we see in India कि ये सब दवा कि लोगों इसको misuse करना शुरू ना करते है, so that is why clarity of information available ने थी, तो यहाँ भी नोने इसके लिए बाल लगा दिया, and लोगों के मन में ऐसा होता है कि इन drops को डाल के आप चश्मे का number ठीक कर दोगे, या बढ़ने से रोक दोगे, this is absolute myth.